Dear students, lesson MOTI GUJ MUTINEER में आपका फिर से खुश आमदीद। इस लेसन के पहले वीडियो में हमने लास्ट में पढ़ा जब कॉफ़ी प्लांटर ने चौहान से देसा के बारे में बोला, क्या इसकी कोई बीवी है? तो चौहान ने जवाब दिया, इसकी तरफ तो गांव की कोई भी लड़की नहीं देखती है, बीवी तो दूर की बात है। तो अब आगे क्या होता है, आइए पढ़ते हैं। देसा ने अब मशवरा किया कि मैं अब सच बोलूँगा। देसा ने कहा, मैंने दो महीनों से शराब नहीं पी है, अब मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ ताकि मैं एक तो अच्छी तरह से शराब पी सकूँ, दूसरा मैं यहाँ आपको कोई भी परेशानी नहीं करना चाहता हूँ। कॉफ़ी प्लांटर ने देसा को मुस्कुरा के बोला, देसा अब तुमने सच बोला, अब मैं आपको छुट्टी दे सकता हूँ अगर मोती गज का कोई और ख्याल रखेगा। देसा ने जवाब दिया, साहिब मैं सिर्फ दस दिनों की छुट्टी लेता हूँ, इसके बाद वापस आता हूँ। और देसा ने मोती गज को ज़ोर से आवाज़ लगाई और बोला, मैं यहाँ से दस दिनों के लिए जा रहा हूँ और तुम यहाँ काम करते रहना और चौहान के आर्डर्स को ओबे करना। मोती गज ने अपने ट्रंक से देसा को हवा में लहराया और उससे गुड बाय कह दिया। देसा ने कॉफ़ी प्लांटर से कहा, अब मोती गज काम शुरू करेगा और मैं यहाँ से चलता हूँ। चौहान मोती गज से काइंडली पेश आता था, लेकिन फिर भी मोती गज मायूस और अकेला महसूस कर रहा था। लेकिन इसके बावजूद भी मोती गज अच्छे से काम कर रहा था। और दस दिन के बाद क्या होता है, अब देसा वापस आ जाता है। लेकिन क्या होता है, इससे पहले मोती गज काम की जगह से दूर भागने लगा, जैसे इसको कहीं और काम करना था। चौहान बेचारा मोती गज को जोर से आवाज़ दे रहा था, वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, लेकिन मोती गज नहीं माना। चौहान और ज़ोर से मोती गज के पीछे गया और उसको पकड़ लिया। तो डियर स्टूडेंट्स, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में और पढ़ेंगे इस लेसन के बारे में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।